आप लोगों को जानकारी तो होगी ही पिछले दनों मतप्वतियों के विविंद संगठनों ने ग्रहिपण दिया थाκोered ज़ाने की करण और की दूसरी लहर बढ़ने के कारण विद्यायथियों की जो परिक्षाए है विष्विद्यालियन परिक्षा हों या वहसासी आ विद्याला उनकी परिक्षाएं हों उनको इस्तगित करके open book प्रणाली से परिक्षाएं आउजे जाएंगे आप लोगों के लिए खुसकबरी है कि प्रसासन ने इस बात को सुना है और गौर्ण भी किया है प्रसासन ने ने लिया है कि open book परिक्षाओं के द्वारा आपकी प कौन कौन सी कक्षाओं की open book प्रणाली से परिक्षाएं होगी कौन कौन सी कक्षाओं की offline मीच पेपर एन मोड माध्यम से इसके तहत विद्यायथी को परिक्षा के परिक्षा देनी होगी सब कुछ जानने के लिए आप देखते रहें इस वीडियो को दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर कुनिबहरी और आप देख रहें यूट्यूब कैनल एड इंटिलेक्ट आप लोग जैसे जानते हैं कि मैं कुछ सिक्षे विवाक से सम्मंदित नहीं नहीं खबरें लेकर के विद्याथियों के लिए आता हूं ताकि विद्याथियों की मन में जो भी संकाएं हों वो संकाएं दूर हो सकें आप लोग जानते हैं कि एक फरवरी 2021 का एक पत्र आया था जिसमें कहा गया था कि कॉलेज में पढ़ने वाले सभी विद्याथियों की जो परिक्षा हैं वो आफ लाइन माध्यम से होंगी मतलब पेन पेपर मोड से होंगी और जिसके लिए विद्यायतियों को परिक्षा केंद आकर के परिक्षा डेनी थे लेकिन अभी हाली में 27 मार्च को अन्य और सिक्षा मंत्री मुहन यादाव जी ने एक संदेश दिया है और यह संदेश जनसंपर्ग विभाग की सूसल मीडिया एक वीडियो के रूप में दाया है कि आप लोगों की परिक्षाएं कैसे होंगे इस वीडियो के तहट उन्होंने बताया है कि विद्यायतियों की समस्याओं को देखते हुए को ने परिक्षा के रूप में या तरीके में बहुत बदलाव यह सब जानकारी बताने के लिए मैं अपनी वैप साइट एं तमजानकारियां महिया करवाने की कोशिस की है जो कि विद्यायथियों के लिए आवश्चक है आप desktop mode पर यह देख रहे हैं यहाँ पर about यानी मेरे बारे में दिया गया है और यह LMS Learning Management System जो विद्यायथी Google Class का ओपियों करते हैं वो सभी विद्यायथी यहां से Google Class को सकते हैं यह जो अगला कैप्शन है रिसेंट अपडेट यह बहुत ही इंपोर्टेंट है इस कैप्शन के तहत में कोशिस करता हूं कि विद्यायथियों को उच्छववाग की नवीन जानकारियां उपलब्द करवा पाऊं देखिए यह निव अपडेट लिखा हुआ है और 27 मार्च 2021 का जो अपडेट है जिसमें मैंने लिखाए बिस्विद्यालेईन कालेज परिक्षाएं अब मई में होंगी जो एक फरवरी 2021 के आदेश के अंसार अप्रेल में पराहम होनी थी और जिसकार से कई बिस्विद्यालेओं ने अपने समय सारी घुसित कर दी थी अब वो परिच्छाएं मई से प्रारम होंगी इसनातक प्रथम दुतिय वर्स तरह इसनातक अच्छतों सेमेश्टे की परिक्षाएं ओपन बुक प्रणाली से मई में होंगी ओपन बुक प इसके सम्द्थ में अभी सासन के लिखित रूप में ने देश प्राप्त नहीं हुए हैं जैसे वो ने देश प्राप्त होंगे कि किस प्रकार से आयोजित होंगी मैं आप लोगों के सामने लेकर के आ जाऊंगा तो जो इसनातक प्रथम एवं दुतिय वर्स के विद्धिय थी हैं वो इशनात को तरदुतिय सेमेश्टर के विद्यायत हैं इनकी परीक्षाइं ओपिन बुक प्रणाली से होंगी अर्थात आपको महाविद्याले की वैप साइट इंवर्स्टी की वैप साइट सोचल मीडिया के माध्यम से कुश्चन पेपर अपलब्द करवाया जाए जिनकी लिष्ट बाद में जारी जाएगी इस प्रकार से आपकी परिक्षाइं आयोजित हो जाएंगे एक बात और बता दें ओपन बुक प्रणाली से आपके जो भी प्राप्तांक होंगे उन प्राप्तांकों का कुछ गुरान प्रम ही आपके फाइनल रिजल्ट में जोड देश आएंगे अब देखिएगा इसनाथ तक तितिय वर्स एवं इसनाथ को तर चतुत सेमेश्टर की परिक्षाइं आफ लाइन पेपर पेन मोड से जून में होंगी यानि ऐसे विद्यायतियों जो कि इसनाथ तक अंतिम वर्स बीए बीएसी बीकॉम या अन कोई खिलास ह अध्यारत हैं और चतुत सेमेश्टर के विद्यायतियों की परिक्षाइं आफ लाइन मोड से होंगी और उन्हें ऐसे विद्यायतियों को परिक्षा केंद पर आकर के परिक्षा देनी होगी जैसे की परिक्षा परमपरागर धंग से होती थी यहां पर एक बात बता देना चाहेता हूं कि ये दोनों ही तरीके आफ्लाइन मोट के हैं चाहे आपकी उपन बुक परिच्छा परणा ली हो वो भी आफ्लाइन है और चाहे बिद्यार्थियों को परिच्छार्थियों को परिच्छा केंद आका के परिच्छा देना हो वो भी आफ्लाइन है हां दोनों के के अलग-अलग ते दिये गए हैं यह महत्पूर्ण जानकारी देखिए मैंने इस के अपसन में आपके लिए उफलब्द करवाई है यह निश्ची तरूप से आप लोगों के लिए खुसकावी हो सकती है इसके तहत में विबिन जो अक्वारों में प्रकासित होने समाचार होते हैं उन्हें भी महिया करवाता हूँ प्रूट अगरे या फीच्बूक की जानकारी होती है उन्हें महिया करवाता हूं सबूत के तोफ़ यहां पर देखेंगे जैसे मैंने यह लिंक ुई है इस लिंक पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वीडियो कैसे परिक्षाएं हुई थी उनके बारे में जानकारी दी है और इस बरस कैसे परिक्षाएं हुई इसके बारे में जानकारी दी है जिसके सार को मैं आप लोगों के सामने पहले ही बता चुका हूँ तो मैंने बताया कि ये recent updates बाला जो caption है आप लोगों के लिए बहुत ही important है ये blog बाला जो caption है, blog बाला caption में आपको मेरी पोस्ट्स आपको मिलेंगी जिसके तहत मेरे विभन बिसेयों पर मेरे विचार पढ़ने के लिए मिलेंगे ये आप लोग रुची रखते हों तो इन्हें जरूर पढ़िएगा ये content बाला caption भी आप लोगों के लिए बहुत उपयोगी है यहाँ पर general English, English literature में fiction और linguistics and stylistics के note यहाँ docs and pdf से विद्यायती डाउनलोड कर सकते हैं YouTube मतलब आप उस channel पर पहुँच जाएंगे यहाँ पर मेरे research article है जो भी विद्यायती या अनलोग रुची रखते हों वो जरूर पढ़ें यह gallery का caption है जहाँ पर जाकर के वो विभिन प्रकार की photo बगरा वो देख सकेंगे विद्यायती के मन में कोई query है, कोई person है विद्यायती इस contact वाले section में जाकर के देखिएगा, यहाँ पर मेरा mobile number भी दिया है, email address भी दिया है आप इस contact वाले form को भरकर के आप send कर दीजिएगा इससे आपकी जो समस्या है मेरे तक पहुंच जाएगी और मैं इत्हा संभाव आपके जवाब को तुरंथी प्रेसे करूंगा यह website आप लोगों के लिए बहुत ही महत्पूर है, इसे home page है यह बिभिन कैटेगरी है जहां पर की कहना चाहिए आपको सामागरी उपलब्द होगी जैसे student support यानि विद्यायतियों की ओपियों को ही तु जानकारिया general tech, google meet का ओपियों करना या विद्यायतियों की समंद्ध में अन teachers के लिए क्या क्या general tech हो सकती है उसके समंद्ध में यहां पर आपको पोस्ट मिल सकती है English tutorials यानि मेरे ऐसे वीडियो या पोस्ट मिलेंगी यहां पर जो की general English या English literature पर आधारित होंगी research skill, research means paper writing, thesis writing के समंद्ध में विद्यायतियों को यहां पर वीडियो उपलब्द हैं और कहना चाहिए कि मेरे ideas भी उपलब्द है government का जो procurement होता है या क्राय होता है उसके समंद्ध में भी मेरे video और कहना चाहिए कि मेरे post यहां पर उपलब्द होंगी जिसके तहत में बताऊँगा कि क्या क्राय नियम है और यदि GM से क्राय कर रहे हैं तो उन्हें किस तरह से क्राय करना चाहिए live event कुछ सिक्षा से समंद्ध कोई live event है या कहने चाहिए मैंने खुद स्वेम कोई live event आयो जित किया तो उसके समंद्ध में जानकारी भी आपको यहां से प्राप्त हो सकती है यह latest tips for students, student के लिए जो latest tips हैं उनके बारे में यहां पर एक caption दिया गया है जहां पर विद्यायतियों को latest जानकारी आप्त हो सकती है JMA procurement से समंद्ध कॉलम है यहां पर आप सबसे नीचे जब आएंगे और यह सभी जानकाई है प्राप्त करने के लिए आपको मेरा notification पहुंचता रहे इसलिए आप email से अपना जो भी email है उस सब्सक्राइब करने है ताकि जो भी विद्यायतियों के लिए या सिक्षकों के link है mcbu यहां पर चतरपुर का जो विश्विद्याला है उसकी लिंक यहां पर दी गई है पिर्वेस MP online यह पिर्वेस के समय आपके लिए प्योगी हो सकती है MP scholarship portal विद्यायति MP scholarship के portal पर पहुंचने में थोड़ी दिक्यत महसूस होती है यहां से वो डायक पहुंच सकते हैं यह भी जानकर यहां पर दी गई है कि इंडिया में कितने colleges हैं UGC के द्वारा recognized हैं कितनी universities हैं जो कि UGC के द्वारा recognized हैं आप चाहें तो social media पर मुझे YouTube, Facebook, Twitter, Instagram और LinkedIn पर follow भी कर सकते हैं हाँ पर भी यह सब जानकरिया आप लोगों को प्राप्त हो सकती हैं यह मैंने बताया भी आपको desktop view बताया था मैं चाहता हूं कि आप लोगों को mobile view भी थोड़ा सा पता दूं कि आप लोगों को किसी प्रकार की कोई दिखतना हो देखिए mobile view है आपको जो यह मीनू दिख रहा था यहां से यहां वो आपको इधर वाला मीनू देखेगा देखिए यह आ गया home आ आ गया about आ गया LMS आ गया recent updates आ गया blog आ गया content आ गया gallery आ गया contact आ गया और यह देखिएगा पूरी website आपको इस तरह से नजर आएगी mobile भी आप कहने इसका उप्यूब कर सकते हैं यह थी जानकारी अभी नई नई जो कि मान्य मंत्री महुदर की द्वारा दी गई है और जनसं संपर्ग विभाग मत्तदेश सासन का विभाग है इसलिए हम इसे authentic जानकारी आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा है यदि अच्छा लगा है तो इसको अधिक से अधिक से अधिक विद्यायथी आवानवित हो सकें और इस वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक भी कीज किया थी मेरी इस website पर जरूर विजिट करें क्योंकि यहां पर कुछ ऐसी खबरें होती हैं जिनके बारे में वीडियो नहीं बनाता हूं नवीन तम अपडेट्स के बारे में जानकारी के लिए आपको मेरी इस website पर विजिट करना होगा आपने अपना इतना अमूल समय दिया इसके लिए आप लोगों का बहुत भूद